नमस्कार दोस्तों जय श्री कृष्ण राधे राधे वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके रोज रात में करो पत्नी के साथ एक काम सफलता अवश्य मिलेगी. आपको माला माल होने से कोई भी नहीं रोक सकेगा इसी के साथ इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसे पांच कामों के बारे में जो आपको रात के समय कभी भी नहीं करने चाहिए वरना ऐसे घरों से मा लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती. है तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों सची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव राधे राधे दोस्तों हमारे दिन की शुरुवात सूर्य उदे और शाम की शुरुवात सूरियास्थ उसे. होती है सूर्य उदे और सूर्यास्थ को दिन और रात का संधी समय माना जाता है, इसलिए शास्त्रों में इस समय को काफी महत्वपूर्ण माना गया है, शास्त्रों में बताया गया है कि सूर्य अस्थ के बाद कुछ कामों को करना शुभ. नहीं माना जाता कई घरों में रहने वाले लोगों की तरक्की नहीं होती उसके पीछे का कारण वास्तु दोश हो सकता है। चाहिए तो घर को नरक बना सकती है और अगर चाहे तो घर को कुतिया से महस भी बना सकती है। किया कंगाल होने लगता है, तो चलिए जान लेते हैं, कौन से हैं, वो काम और साथ ही. मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा वह गुप्त काम है, जो रात के समय पतनी के साथ पती को जरूर करना चाहिए, लेकिन उससे पहले दोस्त तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर. आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले दोस्तों नमबर एक, बहुत से लोग समय की कमी या कपड़े के रंग उतर जाने के डर से कपड़ों को रात में बाहर फैला देते हैं. मगर यह एक तरह का वास्तुदोश है, माना जाता है कि रात के समय नकारात्मक शक्तियां हवा में विचर्ण करती है, और उनके असर से आप में नकारात्मकता सकती है, तो यह गलती आपको रात के समय नहीं करनी चाहिए, इसी तरह से बहुत से लोगों की आदत होती है कि रात में जूठे बरतन रख कर सो जाते हैं, अगर ऐसा करने से मा अनपूर्णा नाराज हो जाती है, इससे घर में सकती है, इसलिए रात में ही बरतन साफ करके सोना चाहिए जूठे बरतन. नहीं छोड़नी चाहिए नंबर दो कई लोग रात को सोते समय जूते चपल बैठ के नीचे और सिरहाने की तरफ रख देते हैं, जबकि यह बिलकुल गलत है, ऐसा करने से घर में अशान्ती पैदा ह सकती है, साथ ही दिमाधी तनाव भी हो सकता. है बहुत से लोगों की आदत होती है कि उन्हें रात में अंधेरे में ही नींद आती है, मगर वास्तु शास्त्र के अनुसार एक दम अंधेरे कमरे में नहीं सोना चाहिए, हलकी सी रोशनी आप जरूर करें, इससे सकारात मक्ता बनी रहती है. या इसके जगहे पर आप कमरे में देसी घी का दीपक जला कर भी सोच सकते हैं, इससे मा लक्षमी प्रसन्न होती है, कई लोग बाहर से आकर बिना पैर धोए सीधे ही सो जाते हैं, लेकिन ऐसा करने से व्यक्ती की किस्मत उससे रूट. जाती है क्योंकि ऐसा करने से बाहर की नकारात मक्ता भी व्यक्ती के अंदर प्रवेश कर जाती हैं, नमबर तीन रात के समय कई लोगों को देर से सोने की आदत है, शास्त्रों के अनुसार यह सही नहीं होता वही ऐसा करने से. स्वास्थ्य को भी नुकसान होता है और साथ ही वास्तु दोश भी लगता है, उसे घर में दरिद्रता आती है, रात के समय कभी भी पूजा घर को खाली न छोडेन भगवान की मूर्ती और तस्वीर पर कोई कपड़ा डाल दें या परदा गिरा दें. इससे मूर्ती दोश नहीं लगेगा रात को सोते समय सिर या पैर दर्वाजे की और न करें, दर्वाजे की और पैर या सिर करके सोने से मृत्यू का भय बनता है, नंबर चार घर में मा लक्ष्मी जी की क्रिपा बनाए रखने के लिए घर का. वास्तु मुक्ठ होना ही काफी नहीं है, बलकि घर में नियमित रूप से कुछ बातों को ध्यान में रखकर भी मा लक्ष्मी की क्रिपा प्राप्त की जा सकती है, कहते हैं, घर में लक्ष्मी मा का वास तभी होता है, जब घर में साफ. सफाई हो सूर्योदय के बाद सुबह सभी अपने घरों में साफ सफाई आदी करते हैं, लेकिन वास्तु शास्त्र के अनुसार शाम के समय खास तौर से सूर्यास्त के बाद घर में ज़ाडू लगाना बिलकुल भी शुभ नहीं माना जाता वास्तु. शास्त्र के अनुसार सुबह के समय घर में ज़ाडू लगाना शृष्ट माना जाता है, लेकिन अगर किसी कारण मजबूरी में आपको ऐसा करना पड़े, तो इस बात का ध्यान रखें की घर के कचरे को रात में ही बाहर न फैंके अगले दिन सुबह. साफ सफाई करने के बाद ही फैंके इतना ही नहीं, वास्तु के अनुसार ज़ाडू रखने का भी सही तरीका और दिशा होती है, वास्तु शास्त्र के अनुसार घर की ज़ाडू को हमेशा सफेद रंग के धागे से बांध कर रखना चाहिए ध्यान रहे. इसकी सीख यहाँ वहाँ न पहली हो, इससे धन की हानी होती है, वास्तु के अनुसार पैसों की तरह ज़ाडू को भी छिपा कर रखना चाहिए, घर में ज़ाडू को छिपा कर रखने से लाब होता है, इससे घर में दरिद्रता नहीं आती और मा. लक्ष्मी का वास बना रहता है, ज़ाडू को हमेशा लिटा कर रखना चाहिए, इससे कभी भी घर में आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता, ज़ाडू को रखने की सही दिशा दक्षिन दिशा है, ऐसा करने से घर में खुशियां बनी रहती है. और, दरिद्रता नहीं आता थी रात के समय ज़ाडू को घर के बाहर मुख्य प्रवेश द्वार पर रखना बेहद ही लाभकारी माना जाता है, इससे आप मुख्य द्वार पर अंदर की ओर रखें और सुभा सुभा सबसे पहले मुख्य द्वार पर ही ज़ाडू. लगाने चाहिए कहते हैं, रात के समय ऐसी जगहों पर ज़ाडू रखने से नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती खाना खाने की जगह पर भी ज़ाडू को नहीं रखना चाहिए, खाने की जगह पर मा अन्नपूर्णा का वास होता है, ऐसी. जगह पर ज़ाडू रखने से परिवार के सगस्यों का स्वास्थ्य खराब होने लगता है, चलिए अब जानते हैं, पांचवा काम जो आपको रात के समय नहीं करना चाहिए, आपके घर में आंगन में तुलसी का पौधा जरूर लगा होगा, घर में तुलसी का. होना बेहद ही शुभ माना जाता है, लेकिन सूर्यास्थ के बाद तुलसी के पौधे का स्पर्ष नहीं करना चाहिए, और नहीं उन्हें जल देना चाहिए, इससे धन की देवी लक्षमी नाराज होती है, और घर से सुख समरिध्धी दूर हो जाती है. जिससे समय सूर्य अस्थ हो रहा हो, उस समय व्यक्ति को कभी भी सोना नहीं चाहिए, और नहीं भोजन करना चाहिए, इससे न सिर्फ धन हानी होती है, बलकि स्वास्थ्य संबंधित परेशानिया भी होने लगती है, सूर्यास्थ के बाद कभी. भी अपने बालों को न काटें और नहीं शेप करवाएं कई लोग सूर्य अस्थ के बाद बाल कटवा लेते हैं या फिर से कर लेते हैं, ऐसा करने से जीवन पर नकारात्मक असर होता है, और धन हानी भी होती है, इसी के साथ रात के समय. आपको कभी भी नाखून भी नहीं काटने चाहिए, वरना नाखून काटने वाले व्यक्ती पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, दोस्तों ये तो थे वो काम जो रात के समय नहीं करनी चाहिए, लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे काम भी होते हैं, जिन्हें. रात में स्त्री के साथ करने से व्यक्ती को सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता, आचार्य चानक्य एक महान ज्यानी थे, उनकी नीतियों के दम पर उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्धी पर बैठा दिया था. अगर आप भी सफल होना चाहते हैं, तो आचार्य चानक्य द्वारा बताया गया, यह काम आप रात में जरूर करें, अगर आप भी चानक्य द्वारा बताये गए इस कार्य को रात में अपनी पत्नी के साथ करते हैं, तो आप भी बहुत ही जल्द पैसे. वाले व्यक्ति बन जाएंगे, लेकिन याद रहे आचार्य चानक्य जी ने यह भी कहा है कि पत्नी के साथ यह काम रात में करने पर कभी किसी को बताना नहीं चाहिए नहीं, तो आप उल्टा बरबाद हो सकते हैं, दोस्तों हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में महिलाओं को देवी लक्ष्मी के समान माना गया है और कई स्थानों पर महिलाओं की पूजा भी की जाती है, आचार्य चानक्य के अनुसार रात को सोते समय एक पती को अपनी पत्नी को दिल खोल कर प्यार करना चाहिए पती-पत्नी में कोई भी दूर या नहीं होनी चाहिए, अगर पती-पत्नी में कोई मतभेद भी हो तो रात में सब गिले शिक्वे दूर करें, अपने रिष्टे को आगे बढ़ाएं और अपने रिष्टे को और भी मजबूत बनाएं ऐसे लोगों पर सदै देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, जिन घरों में पती-पत्नी रात को सोते समय आपस में प्रें करते हैं, तो ऐसा घर स्वर्ग के समान माना जाता है, और ऐसे घरों को अमीर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता, लेकिन याद रहे आचार्य चानक्य जी कहते हैं कि बेडरूम में बिताए गए पलों को किसी दूसरे के सामने कभी भी शेयर नहीं करना चाहिए, इस बात का जिक्र घर में कभी भी किसी से नहीं करना चाहिए, यहां तक कि अपने मित्र को भी नहीं बताना चाहिए नहीं, तो आपके घर को बरबाद होने में समय नहीं लगेगा आचार्य चानक्य जी कहते हैं कि जब पती-पत्नी में प्रेम बढ़ता है, तो घर में संपन्ता अपने आप खिंची चली आती है, व्यक्ति धन दौलत से माला माल हो जाता है तो दोस्त आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट में जरूर बताएं, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हाँ इस वीडियो से कोई भी सवाल है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख लिखने से विडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है.